दोस्तों अगर आपके मूबाइल में भी थार्ड पार्टी थीम अप्लाय करने के बाद बाद या फाइं मिनिट ट्रैल वाला एरर आता है तो यह वीडियो देखते रहेगा यह वीडियो जो है आपके लिए बहुत पॉर्टेंट होने वाली है और इसमें हम पर्मानेटली थी दोस्तों अगर इस ट्रैप का एरर आपके मूबाइल में रेसेंटली आपको देखने को मिलता होगा जब भी कोई आप थीम अप्लाय करते हो थार्ट पाटी थीम तो यहां पे आपको बहुत सार एरह आ जाते हैं बाइनाव और फाइब मिनिट टायल वाला और थीम स्टोर म पहला आइकन को भी प्रेस कर लीजेगा दोसर वीडियो थोड़ी लंबी होने वाली स्टेप बाइस्टेप में आपको बताने वाला हूँ तो यहां पे आपको दो एप्स की जुरत पड़ेगी एक तो थीम स्टोर है जो की थीम स्टोर आपके मूबाइल में एवलेबल होना जो हम करेंगे सबसे पहले आपको जो थीम स्टोर इस पर लॉंग प्रेस करना है और यहां पे जो आपको सेंटर वाला अप्शन दिख रहा है एप इंफो एप इंफो में आपको चले जाना है वही प्रसेस करनी है यहां पे स्टोरेज का जो डाटा है वो किलियर कर देना है और catch भी यहां पर आपको clear कर देना है तो यहां पर आपको force stop का option दिख जाएगा और force stop के option को आपको click करना है और force stop कर देना है theme store को इसके बाद back आ जाना है और यहां पर आपको folder का option दिखेगा जो यहां पर आपको चले जाना है है और फोण स्टूरेज में आपको चले जाना है फिर अपे आपको फाल में चले जाना है और यहां से आपको सर्च करना है color OS का folder और color led के folder पर लॉंग case करना है और इसको यहांसे लिएट कर देना है password मागझेगा आपको यहां पर पासवर्ट सब्मिट कर देना जो भी आपके मोबाइल का पासवर्ड होगा और जो कलर हो इसका फोल्डर यहां से डिलीट हो जाएगा इसके बाद बैक आजाने है आपको और जो हमारी एप आपने इंस्टॉल किये हो आई मोड प्रो उसे यहां पर आपको टैप करक ने है क्लिक करने के बाद दोस्ते यहां पर आपकोव थीम अपड़ाइट्स का ऌप संद्ख सण दिक्एगा फ случा इस पे अचको आपको क्लिक करने और जैसे यहां पर क्लिक करोगा पेच्ट लिस्ट अफडीट काश्रेभ कर लें यहां वार्डर पर जाके जो थीम आप अप लाए करना चाहते हो त्रइशम प्रेस्ट近 जो भी थी मैं आपको एप प्लाय करना चाहते हो इस से आप मैं ट्रायल वुले ट्रायल से ट्रईक करने हैं जैसी में reflect करने के बात अपको सबसे सबसे बेगोसित या पे पैज कर लेना है जो आपकी थीम है उसे आपको यहां पर पैज कर लेना है तो जैसे आप यहां पर क्लिक करोगे तीन आपसन आएंगे सबसे नीचे वाला इस्टेरी वाला जो आपसन है आपको वहां पर क्लिक कर देना है तो जैसे आप यहां पर क्लिक करोगे तो आपको यहां पे नीचे option आजाएका success page इतना ही करना है दोस्तों इसके पाद आपको back चले जाना है यह एपस को अटा देना है और यहां से आपको फिर से folder में चले जाना है इसके बाद दोस्तों आपको वो theme search कर लिने हैं जिसको आपने recently page किया था जैसे के real me dialer यहां पे theme जो है और यहां पर आपको त्राइब पर क्लिक कर देना है इसके बाद दोस्तों यहां पर आपको डॉल्डर में फिर से चले जाना है और वही प्रोसेस करनी है जो कि आपने ColorOS के फोल्डर को डिलीट किये थे आपको चले जाना है और यहां पर आपको फिर से ColorOS का फोल्डर को चूज कर लेना है और यहां पर इसे सेम पैसे ही डिलीट कर देना है जैसे आपने पहले स्टेप में किये थे यह इसका जो फोल्डर है यहां से डिलीट हो जाएगा और इसके बाद दोस्तों आपको थीम स्टोर पर चले जाना है बैक करना है अगें फीमस्टोर पर चले जाना है और जो भी यहां पर arrive and just यहां पिर तरी करने के बाद The Hand Search करेंजा और सामने आपको जो first theme दिखनेगी उस्के पर हो सैंटर पर type करेंजा और tap करने के बाद इसे download कर लेना है तो सो थोड़ी देर बाद यह जो थिम है डाउनलोड हो जाएगी थोड़ा मेरा यहांपे slow है और डाउनलोड होने के बाद आपको simplement कुछ नहीं करना इस थिम को अपलाई नहीं करना है इसे ऐसे ही रख देना है डाउं्लोड यहां पर त HIM हो गई है अगर आप में इस onze here और यह प्बाटि घुड़ा से तो आपको हाँ से हट जाएगें तट आपको नहीं करना हैं और इसको simply यहां करना हैं तो यहां पर्ट कर देता हूं और यहां पर आपको सारी जो एप से पूसिट भी करना हुए और तुरंत यहां पे आपको जो mobile restart कर देना है तो जैसे आप mobile restart करोगे थोड़े दिर बाद आपको जो mobile reboot हो जाएगा reboot होने के बाद दोस्तों आपकी जो theme है वो permanently apply हो जाएगी third party theme और five minute trail वाला option नहीं आगा buy and walk option नहीं आगा मैं मी में my resource में आपको चलके दिखा देता हूँ तो यहां पे आप देखोगे जो stereo theme हम दें टाउड लोड की थी वह यहां पे आपको apply दिखा रहा है means यह जो theme है यहां पे pet theme case में आ गई है और इसे आपको apply नहीं करना है क्योंकि जिस theme को हमने patch किया था जो third party theme थी जो के real में dollar वाली theme थी वह apply हो चुकी है और उसको हमने आपे patch कर दिया था तो जो buy and walk option है आपको कभी भी देखने को नहीं मिलेगा simply आपको अगर दूसरी theme इंस्टॉल करनी है तो आपको same यही प्रोसेस करनी पड़ेगी और यह जो theme store है यह जो theme है मैंने बनाई थी create की थी तो इस टैप की यह theme है अगर आपको यह theme डाउनलोड करनी है तो इसकी भी link जो है lips question box में आपको provide कर दूँगा theme में दूस्तो नोटिफिकेशन पैनल कुछ इस टैप से दिखेगा और यहाँ पर file manager इस टैप से और setting option कुछ इस टैप से आपको देखने को मिलेंगे charging animation कुछ इस टैप से आपको देखने को मिलेगा तो यहाँ पर यह जो theme है बहुत अच्छी theme है और realme का यहाँ लोगो वा पसंड़ आप लिसमें आप लाइक से और सबस्क्राइब कना में अविलेगा तब यहाँ अच्छी एंडिया प्रेगी पन्देमातरम